Good morning students, I am Geeta Negi from Navjyoti Global School Mona. So students, आज हम पढ़ रहे हैं क्लास थर्ड की math chapter twelve can we share. इसके जो आपको कल होमवर्क में मिला था उसी को आज हम उसका सॉल्व करेंगे और उसको देखेंगे, ठीक है। जब मैंने पहले आपको ये ट्वेल्व चैप्टर जब आपका लेक्चर बनाया था तो उसमें ये जो क्वेश्चन आंसर थे ये वाले मैंने क्लियर नहीं कराए, तो अभी इसको करा रही हूँ, ठीक है। तो आपको इनको देखना है एंड अपने इसमें नोट करना है। तो स्टार्ट करते हैं। जंपी जंपी एनिमल। अब एनिमल क्या है, बहुत सारे एनिमल जब मैंने चैप्टर पढ़ाया था आपने देखा होगा एनिमल थे, फ्रॉग था, स्क्वायरल था, रैबिट था, हॉर्स था, कंगारू था, तो क्या करते जंप कर रहे थे, ठीक है। आप देखो a frog jump two step at a time. अब फ्रॉग फ्रॉग क्या करता है, एक टाइम में टू एक टाइम में टू स्टेप जंप करता है। जैसे जीरो में पे जीरो पे है वो फ्रॉग, यहाँ पे लिखा है मैंने जीरो पे है, जीरो से सीधे क्या करेगा टू में चले जाएगा, ठीक है। जीरो से सीधे टू में टाइम वो करेगा, मतलब टू स्टेप आगे जंप करता है, ठीक है। इस तरीके से आगे को इसी तरीके से फ्रॉग का दिखा रखा है, टू से फोर में, फोर से सिक्स में, सिक्स से एट में, एट से टेन में, तो इस तरीके से टू टू स्टेप वो कर रहा है। A squirrel jumps three step. अब स्क्वायरल क्या करता है, करती है वो थ्री स्टेप जंप करती है। जैसे जीरो में है वो अभी, तो जीरो से सीधे कहाँ जाएगी, थ्री में, थ्री से सीधे सिक्स में, सिक्स से नाइन में, नाइन से ट्वेल्व में, इस तरीके से वो थ्री थ्री स्टेप आगे को जंप करती रहती है। और रैबिट जंप्स फाइव स्टेप। अब जो रैबिट है वो क्या करता है, एक बार में फाइव स्टेप, जैसे जीरो में है, जीरो से सीधे वो फाइव में जंप करता है, फाइव से फिर टेन में करेगा, टेन से फिर फाइव स्टेप वो सॉरी फिफ्टीन में करेगा, ठीक है, सीधे आप फिफ्टीन में लेके आएंगे, इस तरीके से करता है। अब वो हॉर्स जंप फिफ्टीन स्टेप। अब जो हॉर्स है वो कितना करता है, एक बार में एक टाइम में फिफ्टीन स्टेप। अब फिफ्टीन जीरो से कहाँ जाएगा वो सीधे फिफ्टीन में, फिफ्टीन से सीधे नीचे को जहाँ पे थर्टी होगा वहां पे जाएगा, ठीक है। And a kangaroo jump thirty step. अब कंगारू जो है बहुत बड़ा है तो वो कितना करता है, थर्टी, सीधे वन जीरो से जीरो से सीधे थर्टी में जंप करता है, ठीक है, इस तरीके से। अब इसी से रिलेटेड आपको कुछ क्वेश्चन है, उनके आंसर आपको देने थे, ठीक है। Use the path of the page of to find out. अब जो ये पेज में आपको जो बना रखा है इसी में से आपको फाइंड आउट करके बताना है, ठीक है। फर्स्ट वाला है in how many jumps will they frog reach thirty. Thirty अब फ्रॉग कर रहा है, थर्टी कितना होगा, कितने वो करेगा वो जम्प्स, तो हम क्या करेंगे थर्टी इंटू टू, तो कि एक बार में कितने करता है, टू स्टेप करता है ना, तो थर्टी Thirty divided by two sorry into कहा था मैंने, थर्टी डिवाइडेड बाई टू होगा। तो is equal to कितना आ जाएगा? फिफ्टीन, ठीक है? इस तरीके से आप करेंगे। सेकेंड वाला है in how many jumps will the squirrel reach twenty seven twenty seven में जब पहुँच जाएगी तो कितने जम्प्स उसने किए? तो twenty seven divided by three कर देंगे, क्योंकि एक बार में स्क्वायरल क्या करती है? थ्री स्टेप थ्री स्टेप में जंप करती है, ठीक है? तो क्या आ जाएगा? नाइन। इस तरीके से आप करेंगे। एंड थर्ड वाला है which number will the kangaroo reach in two jumps kangaroo के टू जम्प्स कितने होंगे? वन जम्प्स कितना था उसका? थर्टी। एंड टू जम्प्स तो क्या आ जाएगा? थर्टी इंटू टू सिक्सटी। तो sixty jumps two time two jumps में उसके कितने हो जाएँगे? थर्टी, सिक्सटी, इस तरीके से। एंड फोर्थ वाला है who all will meet at the number fifteen fifteen number में कौन कौन मिल रहे हैं? जैसे स्क्वायरल क्या थी? वो कितने से स्टार्ट की थी? थ्री थ्री के बाद किसमें जाएगी वो? सिक्स सिक्स के बाद नाइन में नाइन के बाद ट्वेल्व में ट्वेल्व के बाद फिफ्टीन में। तो एक तो फिफ्टीन में कौन पहुँची? स्क्वायरल। एंड रैबिट का देखेंगे हम, रैबिट फाइव में, टेन में, फिफ्टीन में। तो रैबिट भी कितने में आया? फिफ्टीन में। हॉर्स हॉर्स एक बार में ही क्या कर रहा था? फिफ्टीन में जंप कर रहा था, ठीक है? फिफ्टीन स्टेप जंप कर रहा था। तो कि कौन कौन मिले फिफ्टीन में? स्क्वायरल, रैबिट एंड हॉर्स। तो आप ये आंसर में लिखेंगे। फाइव वाला है, will the rabbit ever be at the number eighteen? Number eighteen में पहुँचा, पहुंचेगा। हमने लिखा है नो, क्यों? क्योंकि रैबिट क्या कर रहा है? फाइव स्टेप जंप कर रहा है ना, एक बार में फाइव स्टेप, तो फाइव में जाएगा, दूसरी बार में टेन में, थर्ड बार में फिफ्टीन में, फोर्थ बार में ट्वेंटी में। तो कहीं पे एटीन आया तो नो, हम यहाँ पे क्या लिखेंगे? नो। इस तरीके से करेंगे आप। सिक्स वाला है, how many jumps of the rabbit equal one jump of the horse. अब आपको बताना है हॉर्स के कितना था, वन जंप कितने का था? फिफ्टीन का। तो रैबिट का बताना है कि कितने जंप में वो फिफ्टीन में हो जाएगा। तो हमने क्या लिखा, हॉर्स वन जंप फिफ्टीन, ठीक है, वन जंप हॉर्स का फिफ्टीन, एक बार में वो फिफ्टीन स्टेप वो कर रहा है। रैबिट का कितना था, रैबिट का एक जंप फाइव, तो फाइव इंटू थ्री कर देंगे, ठीक है, तो कितना आ जाएगा फिफ्टीन। तो कितने जंप्स करेगा वो, थ्री जंप्स करेगा, ठीक है, इस तरीके से। या आप ये भी कर सकते हैं फिफ्टीन डिवाइडेड बाई फाइव, तो कितना आ जाएगा थ्री, तो आपका ये आंसर यहाँ पे निकल जाएगा। इस तरीके से भी आप कर सकते हैं, ठीक है, दोनों तरीके से। अगर आपको ये अंदाजा नहीं आएगा फाइव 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 तो थ्री बार जा रहा है ना, फाइव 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 फिफ्टीन हो गया, आप तो थ्री लिख देंगे आप तो थ्री हो जाएगा। इस तरीके से करेंगे। सेवन वाला है, how many jumps of the horse equal to jumps of the kangaroo. Kangaroo के टू जम्प्स के इक्वल में कितना होगा, तो हम क्या करेंगे, कंगारू, कंगारू का कितना है वन जम्प्स, तो कंगारू का वन जंप कितने का है? वन जंप जंप करता है तो थर्टी पे तो थर्टी इंटू टू यानी कि टू करने हैं ना तो थर्टी इंटू टू कितना होगा? सिक्सटी, यानी कि उसका टू जंप्स कितना है? सिक्सटी। जब वो टू दूसरा जंप करेगा तो कितने में होगा? सिक्सटी में होगा। और हॉर्स का तो हम क्या करेंगे? सिक्सटी डिवाइडेड बाय फिफ्टीन, क्योंकि हॉर्स का फ़र्स्ट जंप कितने में है? फिफ्टीन में है। तो हम फिफ्टीन डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा? फोर। तो हम क्या लिखेंगे? फोर जंप्स, ठीक है, जंप्स। इस तरीके से आप करेंगे। अब नेक्स्ट है हमारा एट वाला, which is the smallest number where the frog and the squirrel will meet. अब दोनों के जो सबसे स्मॉल नंबर बताना है कि वो कहाँ पे मिलते हैं, ठीक है। तो फ्रॉग का जंप कैसे हो रहा था? Two four two four six eight, इस तरीके से कर रहा था ना। एट के बाद आगे को टेन करेगा, फिर ट्वेल्व करेगा। तो स्क्वायरल स्क्वायरल कितना करी थी? थ्री सिक्स ट्वेल्व फिफ्टीन, इस तरीके से थ्री थ्री स्टेप उसके आई को हो रहे थे, ठीक है। तो फ्रॉग कहाँ पे दोनों का कहाँ मिल रहे हैं? देखो स्मॉलेस्ट बताना है ना, इसका तो थ्री हो गया तो टू फोर किसी से मैच नहीं हुआ, सिक्स का सिक्स के साथ, तो कहाँ पे मिल रहे हैं? सिक्स पे मिल रहे हैं। कहाँ पे मिल रहे हैं वो दोनों? सिक्स में मिल रहे हैं। अब आप इसमें चेक भी कर सकते हैं, जो आप सब चीज़ें कह रही हो ना, जो बना रखा है वन जीरो से वन से मैं जीरो से थर्टी तक बना रखा है, इसमें आप इसको करके भी कर सकते हैं, ठीक है। I hope आपको समझ में आया हो। इसी तरीके से आप अपना वर्क करते रहें, ठीक है, कंटिन्यू करते रहें। Thank you.